नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों प्रैक्टिस सेट नंबर फोर लेकर आया हूँ UPSSSSC ANM महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता मुख्य परीक्षा में जो प्रश्नोत्तर पूछे जाते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। और ANM स्टाफ नर्स, फार्मासिस्ट, प्रयोगशाला technician, lab technician, x ray technician, इन सभी परीक्षाओं में ऐसे ही प्रश्न मिलते हैं दोस्तों आप लोग को। तो दोस्तों यूपी चुनाव की तारीख घोषित हो गई है, उससे हमें कुछ लेना देना नहीं है, हमारा तो कार्यक्रम पहले से ही प्रस्तावित था। तो आप लोग चुनाव को देखते हुए ये नहीं कि हम पढ़ाई को लूज कर दें। तो दोस्तों आप लोग ऐसा ना करिएगा, आप लोग एकदम तैयारी शुरू कर दीजिए बहुत ज़ोर शोर में। हमारा जो परीक्षा का कार्यक्रम है वह हमारा छः फरवरी को ही प्रस्तावित है, छः फरवरी दो हज़ार बाईस। तो छः फरवरी को जब है दोस्तों, तो छः फरवरी को ही परीक्षा होगी जहाँ तक संभव है। आचार संहिता लग गई है, इससे कोई मतलब नहीं है, परीक्षाएं होंगी। मैं आप लोग को एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, परीक्षाएं होंगी, जो कार्यक्रम पहले से प्रस्तावित हैं वो होंगे, नए काम नहीं होंगे। आचार संहिता में क्या होता है, जो नए काम होते हैं वो नहीं होते। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में सबसे पहले एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, और वीडियो को शेयर करिएगा। वीडियो को शेयर कर देंगे तो यह डाउट सभी भाई बहनों का निकल जाएगा कि आचार संहिता लग गया है, हमें पढ़ाई करना है कि नहीं करना। पढ़ाई करना है, आचार संहिता से आपका कुछ नहीं लेना देना है। तो दोस्तों वीडियो में पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। उनचास क्वेश्चन तक मैंने प्रैक्टिस नंबर सेट नंबर तीन में करा दिया था, आज पचासवां क्वेश्चन शुरू करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर दोस्तों इसमें प्रैक्टिस सेट नंबर फोर में कराने जा रहा हूँ, ब्राडेन स्केल। ये क्वेश्चन रिपीटेड है। क्वेश्चन नंबर पचासवां देखिएगा, ब्राडेन स्केल का उपयोग किसके आकलन हेतु किया जाता है? तो किसके आकलन हेतु दोस्तों किया जाता है, यहाँ पे देखिएगा आप, इसमें दिया गया है ब्रॉडन स्केल, स्केल जो है किसके उपयोग किया जाता है, तो ये किया जाता है आपका डेगुबीटस अल्टर अल्सर के लिए। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, डेगुबीटस अल्सर। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, इक्यावन में देखिए क्या पूछ रहा है, एक मरीज का जी आर बी एस, मतलब ये पूछ रहा है जी आर बी एस मतलब क्या होता है दोस्तों, ये होता है ग्लूकोज, मतलब इस इससे संबंधित होता है जी आर बी एस, जिसे शुगर पेशेंट होते हैं तो उनका हम जी आर बी एस चेक करते हैं, चालीस एम जी परसेंट है, तो तुरंत क्या प्रबंधन करना चाहिए। चालीस परसेंट का मतलब बहुत ही कम हो गया है, शुगर जो है पेशेंट का बहुत ही कम हो गया है, तो हमको क्या करना है, तो तुरंत डेक्सट्रोज जो पचास परसेंट होता है उसको चढ़वा देना चाहिए। डेक्सट्रोज पचास परसेंट का सोल्यूशन आता है, वो चढ़वा देना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बावन है, इसमें पूछ रहा है गोनियोमीटर का उपयोग किसके आकलन के लिए करते हैं। तो गोनियोमीटर का आकलन जो होता है हम करते हैं जोड़ों की रेंज ऑफ मोशन के लिए, ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, निम्न में से कौन सा संकेत पोर्टल हाइपरटेंशन के लिए है? तो किसके लिए है दोस्तों, हेमेटि हिमेटेमेसिस के लिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बच्चों में दर्द का आकलन करने हेतु निम्न में से क्या उपयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर चौवन मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। क्या किया जाता है? वोग बेकर फेस दर्द रेटिंग स्केल। क्वेश्चन नंबर पचपन है, उल्टी और जी घबराने में दवा लेने को हम क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सभी में ऐसे ही क्वेश्चन पूछते हैं दोस्तों। यह क्वेश्चन आपका लैब टेक्नीशियन, एक्सरे टेक्नीशियन, प्रयोगशाला technician, pharmacist, staff nurse, ANM सभी के लिए महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर पचपन, उल्टी और जी घबराने में दवा लेने को हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? Anti emetics. Question number छप्पन देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर छप्पन में कह रहा है, बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों, वीडियो को थोड़ा आप लोग जो है एचडी कर लेंगे तो बहुत क्लियर दिखाई देगा। वीडियो की सेटिंग में जाइएगा, यूट्यूब में वीडियो की सेटिंग में जाकर वीडियो को एचडी कर लीजिए तो बहुत क्लियर एकदम दिखाई देगा। जैसे मैं वीडियो को बना रहा हूँ मुझे तो बहुत साफ दिखाई दे रहा है। क्वेश्चन नंबर छप्पन देखिएगा, पानी की अविषाक्तता का वाटर इंटॉक्सिकेशन में मुख्य इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छप्पन। आपको मैं जि-, जिस बुक से पढ़ा रहा हूँ इस बुक में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और सब रिपीटेड है दोस्तों, जो आज के लगभग पंद्रह से बीस साल पहले जो क्वेश्चन पूछे गए तो वही सब रिपीटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर छप्पन में पूछ रहा है, पानी की अविषाक्तता वाटर इंटॉक्सिकेशन में मुख्य इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस होता है, तो क्या होता है दोस्तों? हाइपोनेट्रेमिया। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, सत्तावन में पूछ रहा है हिपेरिन का एंटीडोट। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सभी के लिए है ये, स्वास्थ्य विभाग में सभी के लिए पूछा जाता है। मैं सभी का मतलब बता दे रहा हूँ दोस्तों एक बार फिर से, pharmacist, x ray technician, lab technician, प्रयोगशाला टेक्नीशियन और महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के लिए, इन सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है हिपेरिन का एंटीडोट। चलिए बताइए आप लोग, हिपेरिन का एंटीडोट है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, हिपेरिन का एंटीडोट जो होता है क्वेश्चन नंबर सत्तावन में जो पूछ रहा है दोस्तों, प्रोटामीन सल्फेट। हिपेरिन का एंटीडोट प्रोटामीन सल्फेट होता है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, चेतना को निम्न में से किस आधार पर आकलन किया जा सकता है? क्वेश्चन नंबर अट्ठावन किससे किया जा सकता है? ग्लासगो कोमा स्केल से। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, नाक से रक्तस्राव होने को हम क्या कहते हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर उनसठ, नाक से अगर रक्तस्राव हो रहा है तो एपिस्टैक्सिस कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर उनसठ। क्वेश्चन नंबर साठ है, निम्न में से रेडियल धमनी कैनुलेशन के मूल्यांकन रेडियल और अल-, अल्नर धमनी पेटेंसी के पहले पूरा करने की आवश्यकता है। क्वेश्चन नंबर आपका साठवां है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसमें हम क्या जानेंगे, इसको हम जानते हैं एलेंस टेस्ट कहते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका इकसठ है, एक नर्स एक्यूट रीनल फेल्योर के लक्षण को क्रोनिक रीनल फेल्योर के साथ तुलना करती है और अंत में वह एक्यूट रीनल फेल्योर को चुनती है, वह प्रक्रिया क्या कहलाती है? क्वेश्चन नंबर इकसठ है, उसको हम कहते हैं डेटा व्याख्यान। क्वेश्चन नंबर बासठ, निम्न में से कौन सा पॉइजनिंग हीमोग्लोबिन के साथ मजबूत बंध बनाता है और फंक्शनल एनीमिया उत्पन्न करता है? कौन सा करता है? Carbon monoxide. Most important question है दोस्तों, सीओ इसका फार्मूला होता है। कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है हीमोग्लोबिन के साथ जो है पॉइजनिंग का काम करता है, पॉइजनिंग का मजबूत बांड बनाता है। इसको रट लीजिएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, एक बच्चा जिसे बुखार है उसमें ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ जाती है क्योंकि, क्यों पड़ जाती है दोस्तों बताइए आप लोग। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, इसमें ऑप्शन ए हो जाएगा चयापचय आवश्यकता बढ़ना जो है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, चौंसठ में पूछ रहा है एनजी फीड को धीरे धीरे देने में फैलाव कम करने में सहायता मिलती है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, एनजी फील्ड को धीरे धीरे देने से फैलाव कम करने में सहायता मिलती है किसमें? पाचन में। ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, गैवेज ट्यूब, जो गैवेज ट्यूब डालते समय मरीज की को स्थिति किस पोजीशन में दी जाती है? गैवेज ट्यूब एक होती है दोस्तों, मरीज को किस पोजीशन में करते हैं? ऊंची फाउलर्स स्थिति में की जाती है। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, शरीर के भाग की गति शरीर की मध्य लाइन से दूर होने को हम क्या कहते हैं? जो शरीर के भाग की गति है शरीर के मध्य लाइन से दूर होने को हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? एबडक्शन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है दोस्तों, थोड़ा गले में खराश है, सर्दी जुकाम बुखार होने के कारण जो है ऐसा हो रहा है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, एक भाग का मुड़ जाना और दो भागों के कोण कम होना क्या कहलाता है? एक भाग का मुड़ जाना और दो भागों के कोण को कोण कम होने को क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, फ्लेक्शन कहा जाता है दोस्तों। दोस्तों वीडियो को शेयर करिएगा और लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
वीडियो में जितने क्वेश्चन है बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ पर चलते हैं। पैर का अंदर मुड़ना को हम क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पैर का अंदर मुड़ने को हम क्या कहते हैं? प्रोनेशन कहते हैं, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, तापमान विनिमयक किसके नियंत्रण में होता है? तापमान विनिमयक किसके नियंत्रण में होता है? तो किसमें होता है दोस्तों? तापमान मतलब जो टेम्परेचर का होता है, किससे कंट्रोल? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, हाइपोथैलेमस। क्वेश्चन नंबर सत्तर है। क्वेश्चन नंबर सत्तर में पूछ पूछ रहा है, क्वेश्चन नंबर सत्तर में पूछ रहा है, शरीर के भाग की गति शरीर के मध्य लाइन से होने को हम क्या कहते हैं? क्वेश्चन रिपीट है दोस्तों, इसको हम एडक्शन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर में पूछ रहा है, निम्न में से पेरेंटल रूट से दवाई देने को वर्गीकृत नहीं कर सकते हैं। तो क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन सी हो जाएगा, सबलिंगुअल। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, सभी दवाई देने के पेरेंटल रूट हैं, सभी हैं, केवल एक को छोड़कर, इसमें से कौन सा छोड़ छोड़कर दोस्तों? <clears throat> बहत्तर में क्वेश्चन, बहत्तर में क्वेश्चन में पूछ रहा है, एक रूट नहीं दिया जाता है दवा, सबलिंगुअल जा दिया जाता है, एक्टल भी दिया जाता है, मौखिक भी दिया जाता है, इंट्राइसेल इरसल नहीं दिया जाता। ऑप्शन नंबर इसका कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर बी, यही नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर आपका तिहत्तर है, chest tube drainage, chest tube drainage निम्न में से किस स्थिति में उपयोग की जाती है? क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर में बताइएगा आप लोग, न्यूमोथोरैक्स, प्लूरल इन्फ्यूजन, हीमोथोरैक्स किस स्थिति में उपयोगी है? सभी स्थिति में है दोस्तों, इन सभी स्थिति में जो है चेस्ट ट्यूब ड्रेनेज जो होता है उपयोगी है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, निगलने में तकलीफ को हम क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निगलने में जो तकलीफ हो रही है उसको हम क्या कहते हैं? निगलने में कठिनाई होना, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, पचहत्तर में पूछ रहा है निम्न में से स्वच्छ द्रव है एक को छोड़कर, सिवाय इसमें देखिए ये भी जरूर ऑप्शन में देखिएगा दोस्तों, स्वच्छ द्रव क्लियर फ्लूइड कौन सा है? क्लियर फ्लूइड कौन सा है दोस्तों? पचहत्तर, क्वेश्चन नंबर पचहत्तर में पूछ रहा है, सेक जो होता है वह इसी को छोड़कर, जो सेक है इसी को छोड़कर बाकी सभी क्लियर फ्लूइड है। जूस हुआ, सूप हुआ, लेमन सोडा, ये सब तो आप लोग जानते ही होंगे। रेक्टल तापमान का आकलन करने की सिफारिश करते हैं यदि मरीज, रेक्टल जानते हैं दोस्तों, एक्यूरेट टेम्परेचर वहीं पर मिलता है, जैसे अगर बुखार वगैरह हो गया है <clears throat> तो एक्यूरेट टेम्परेचर जो होता है वहीं पर मिलता है। दोस्तों थोड़ा गले में खराश हो गया है, इसके कारण जो है बीच बीच में डिस्टर्बेंस हो जाना पड़ता है, आप लोग बताइए। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, रेक्टल रूट तापमान, जो रेक्टल का जो तापमान होता है उसको हम किस सिफारिश पर करते हैं? यदि मरीज उसकी बाह पर कास्ट हो, अगर उसकी बाह पर कास्ट हो तभी हम जो है रेक्टल नापते हैं और वहाँ पर टेम्परेचर एक्यूरेट मिलता है। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, अगर आपसे पूछा जाए कि एक्यूरेट टेम्परेचर, बॉडी का एक्यूरेट टेम्परेचर कहाँ पर मिलता है तो रेक्टल पे ही मिलेगा। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, इवेक्यूएंट एनीमा है, इवेक्यूएंट एनीमा है तो कौन सा है? कोल्ड कोल्ड एनीमा जो होता है इवेक्यूएंट होता है। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर पे आते हैं, चमड़ा का नीला क्या कहलाता है? जब स्किन आपकी नीली हो जाती है तो हम उसको क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसी में लोग फंस जाते हैं। स्किन का नीला होना हम कहलाते हैं, क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, पर परविल कहते हैं। सीपीआर का अर्थ क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखिए मैं कह रहा था ना ये सभी के लिए है दोस्तों। सीपीआर, सीपीआर का फुल फॉर्म क्या है? क्वेश्चन नंबर उन्यासी, क्वेश्चन नंबर उन्यासी का क्या होगा? कार्डियो पल्मोनरी रेजिस्टेंट बोलते हैं दोस्तों, रेजिस्टेंट बोलते हैं सीपीआर। सीपीआर को जो है कार्डियो पल्मोनरी रेजिस्टेंट को बोलते हैं। तो यह पुनर्जीवन, हिंदी में पुनर्जीवन कहते हैं, इंग्लिश में रेजिस्टेंट बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्यासी का, क्वेश्चन नंबर उन्यासी को एकदम लिख लीजिएगा, रट लीजिएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर अस्सी पे आते हैं, हार्ट एप्लीकेशन के थेरेप्यूटिक इफेक्ट सम्मिलित हैं। हार्ट एप्लीकेशन के थेरेप्यूटिक इफेक्ट सम्मिलित हैं लिम्फ प्रवाह में। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, इलाज लेने से मना करना मरीज का अधिकार है, यह किसका उदाहरण है? वैज्ञानिक, वैधानिक कानून का। जब कोई मरीज अगर कहे हमको इलाज नहीं कराना तो यह वैधानिक कानून है। क्वेश्चन नंबर बयासी है, कुसमाल सांस एक गहरी और परिश्रम श्वास का एक पैटर्न है जो किसके संबंधित है? क्वेश्चन नंबर बयासी, जो कि डायबिटिक कीटोएसिडोसिस के संबंधित है, ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, हेल्थ प्रमोशन एक्टिविटी में सभी सम्मिलित है एक को छोड़कर। जो हेल्थ प्रमोशन एक्टिविटी होता है उसमें है, लेकिन एक को छोड़कर पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर तिरासी, किसको छोड़कर दोस्तों? शराब पीने की अभ्यस्त, ऑप्शन बी हो जाएगा। बहुत से अभ्यर्थी कहेंगे सुरक्षित यौन अभ्यास से, नहीं दोस्तों, शराब पीने का जो अभ्यस्त है यही हेल्थ प्रमोशन एक्टिविटी को रोक देता है, यह नहीं सम्मिलित है। संतुलित आहार भी है, व्यायाम भी है, सुरक्षित यौन अभ्यास भी है। अब आप लोग अच्छे से जानते होंगे सुरक्षित यौन अभ्यास क्या है, हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, क्वेश्चन नंबर चौरासी में पूछ रहा है, निम्न में से प्राइमरी प्रिवेंशन स्ट्रेटजी कौन मानी जाती है? क्वेश्चन नंबर चौरासी कौन मानी जाती है दोस्तों? बीमारी को फैलने पर नियंत्रण। क्वेश्चन नंबर पचासी, संक्रामक बीमारी का प्राथमिक बचाव किसके द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर पचासी, संक्रामक बीमारी का प्राथमिक बचाव किसके द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? बताइए दोस्तों। प्रतिरक्षण, जिसको हम कहते हैं एंटीबायोटिक, प्रतिरक्षण जो होता है एंटीबायोटिक, देखिए इसमें दिया भी गया है। क्वेश्चन नंबर छियासी है आपका, छियासी में पूछ रहा है सिर की चोट से किस प्रकार की पट्टी का उपयोग करते हैं? क्वेश्चन नंबर छियासी में जो पट्टी का हम उपयोग करते हैं वह पट्टी का नाम है केपलाइन। क्वेश्चन नंबर सत्तासी है, नाक से पेट में ट्यूब को डालने की प्रक्रिया हम क्या कहते हैं? नाक से ट्यूब में जो डाला जाता है नैसोगैस्ट्रिक इचुएशन कहते हैं। नैसोगैस्ट्रिक, नैसो मतलब नाक होता है, नैसोगैस्ट्रिक इचुएशन, गैस्ट्रिक मतलब पेट हो गया, नाक से पेट में, और इचुएशन मतलब जो है ट्यूब जो है डालना। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है, मरीज को रेजिडेंट के रूप में भेजा जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, अट्ठासी में पूछ रहा है मरीज को रेजिडेंट के रूप में भेजा जाता है लॉन्ग टर्म केयर फैसिलिटी के लिए। क्वेश्चन नंबर नवासी है, रोग की अचानक शुरुआत को जाना जाता है। अगर अचानक किसी रोग की शुरुआत हो जाए तो उसको हम क्या कहते हैं और क्या जानते हैं? तो तीव्र रोग कहते हैं, ऑप्शन ए होगा। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, साइड, साइड लेइंग स्थिति, जो साइड लेइंग पोजीशन होता है में कौन सी साइड पर बेड सोर होने का खतरा निम्न में से ज़्यादा होता है? क्वेश्चन नंबर नब्बे में पूछ रहा है। तो त्रिक क्षेत्र जो होता है मतलब तीनों तरह तरफ से उसी पे साइड का रिस्क ज़्यादा रहता है। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, इक्यानवे में पूछ रहा है कि फोसिस विकृत है, इक्यानवे में कि फोसिस विकृत है तो क्या है? ऋण है। क्वेश्चन नंबर बानवे है, बीमारियों, बीमारियां जो सीधे एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में रोग प्रतिरक्षा संचारित होते हैं उसे क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जितने मैं क्वेश्चन बता रहा हूं आप लोग को बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके पहले दोस्तों मैं practice set staff nurse UPPSC का कराया था और स्टाफ नर्स जीएनएम में जो यूपीएनएचएम के तहत आया था, तो बहुत से बच्चों ने बताया सर बहुत से क्वेश्चन आपके पढ़ाए हुए मिले थे। मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि बहुत से क्वेश्चन आप लोग को इसमें से भी मिलेंगे। बीमारियां जो सीधे एक, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में रोग प्रतिरक्ष, रोग प्रत्यक्ष संचारित होती हैं क्या कहलाते हैं? संचारी बीमारी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, शरीर में गर्मी का प्राथमिक स्रोत क्या है? शरीर में गर्मी का प्राथमिक स्रोत क्या है? तिरानवे क्वेश्चन वहाँ है, तिरानवे क्या है? चयापचय जो होता है वही है। तिरानवे का बी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है। <clears throat> चौरानवे में क्या पूछ रहा है? चौरानवे में पूछ रहा है कि इसमें सांस ध्वनि, ब्रीदिंग साउंड में चटचटाहट का निम्न में से कौन सा कारण है? जैसे जब सांस लेते हैं तो चटचटाहट की आवाज़ आती है, तो कौन सा है? वायु मार्ग में नमी होता है, जैसे इस समय मेरे गले में हो रहा है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, अस्थिमज्जा आकांश की साइट है, अस्थिमज्जा आकांश की साइट कौन सी है? क्वेश्चन नंबर पंचानवे में ऑप्शन सी हो जाएगा, इलायक क्रेस्ट और स्टर्नम दोनों। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, त्वचा पर दवाई की मालिश करना क्या कहलाता है? मरहम को रगड़ना। क्वेश्चन नंबर सत्तानवे है, श्वसनीय मार्ग में सीधे दवाई लेना क्या कहलाता है? श्वसनीय मार्ग मतलब श्वसन के रास्ते जो दवा लिया जाता है उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं इनहेलेशन, सांस लेना। क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे है, दवाई का सीधे आंख में डालना क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? स्थापना कहलाता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, निन्यानवे पूछ रहा है मुख्यतः सामान्य रूप से उपयोग होने वाला स्टीम इन्हेलर कौन सा होता है? क्वेश्चन नंबर निन्यानवे तो कौन सा होता है? नेल्सन्स इन्हेलर कहते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर सौ है, कॉलर बोन फ्रैक्चर पट्टी करते हैं। क्वेश्चन नंबर सौ को कॉलर पट्टी फोन बोन फ्रैक्चर जो होता है, कॉलर बोन जो हमारी होती है जो फ्रैक्चर हो जाती है पट्टी हम करते हैं तो उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन सी हो जाएगा इसका, फिगर ऑफ एट पट्टी। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं पचास क्वेश्चन टोटल करा दिया हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। अब मैं आप लोग को फटाफट जो है प्रैक्टिस सेट कराऊंगा। धन्यवाद।